नमस्कार, मैं रोहित कुमार, आप देख रहे हैं Capital TV uttar pradesh की स्पेशल स्टोरी। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र MODI के संसदीय क्षेत्र Varanasi में RAHUL GANDHI शनिवार को Bharat Jodo Nyaya Yatra लेकर पहुंचे। यात्रा के दौरान RAHUL GANDHI के गोदौलिया स्थित नंदेश्वर चौराहे पर जनता को संबोधित किया। वहीं RAHUL GANDHI के संबोधन के पश्चात 51 लीटर गंगा जल लेकर पहुंचे बीजेपी कार्यकर्ताओं ने नंदेश्वर चौराहे का शुद्धिकरण किया। चौराहे का गंगा जल से शुद्धिकरण को लेकर बीजेपी कार्यकर्ताओं ने बताया कि RAHUL GANDHI नंदेश्वर चौराहे पर पहुंचे थे, उसे 51 लीटर गंगा जल से शुद्धिकरण किया गया है। बीजेपी के पूर्व महानगर उपाध्यक्ष का कहना है कि वह RAHUL GANDHI को शुद्ध नहीं मानते, क्योंकि RAHUL GANDHI विदेश में जाकर मांस खाते हैं। ऐसा व्यक्ति जो खुद अशुद्ध हो वह भला विश्वनाथ के पास जाकर दर्शन पूजन कैसे कर सकता है। बीजेपी के पूर्व महानगर अध्यक्ष गोपाल गुप्ता का कहना है कि RAHUL GANDHI इससे पूर्व बाबा श्री KASHI विश्वनाथ मंदिर में दर्शन करने के लिए आए थे। बीजेपी के पूर्व महानगर अध्यक्ष गोपाल गुप्ता का कहना है कि RAHUL GANDHI इससे पूर्व बाबा श्री KASHI विश्वनाथ मंदिर में दर्शन करने नहीं आए, लेकिन अब जब चुनाव आ गया तो वह दर्शन करने आए, पूजन के लिए पहुंचे। भारतीय जनता पार्टी ने कांग्रेस पर निशाना साधते हुए कटाक्ष किया कि सत्ता में आने के लिए कांग्रेस हिंदू हितैषी होने का स्वांग करती है और उसके नेता RAHUL GANDHI को राम तक की संज्ञा दे डालते हैं, जबकि सत्ता पाने के बाद उसके लिए हिंदू आतंकवाद और बोको हराम हो जाते हैं। ये बातें बीजेपी प्रवक्ता सुधांशु त्रिवेदी ने पूर्व केंद्रीय मंत्री ए के एंटनी के उस बयान के जवाब में कहा, जिसमें उन्होंने कहा था कि भाजपा को हराने के लिए कांग्रेस को हिंदू समुदाय का भी साथ जरूरी है। पूर्व केंद्रीय मंत्री और वरिष्ठ कांग्रेस नेता ए के एंटनी के एक कार्यक्रम में कहा था कि 2024 के लोकसभा चुनाव में भाजपा को सत्ता से हटाने के लिए कांग्रेस को सिर्फ अल्पसंख्यकों का साथ काफी नहीं, बल्कि कांग्रेस को बहुसंख्यक समुदाय को भी अपने साथ लेना चाहिए। एंटनी के इस बयान पर प्रतिक्रिया देते हुए भाजपा प्रवक्ता सुधांशु त्रिवेदी ने एक बयान में कहा कि कांग्रेस नेता के बयान से यह स्पष्ट हो गया है कि मुस्लिम कांग्रेस के साथ है। हिंदुओं को साथ लाने के लिए किसी भी प्रकार का छल या स्वांग करना पड़े तो करना होगा और उसके लिए हिंदू मुस्लिम सिर्फ वोट या सत्ता की सीढ़ी है। त्रिवेदी ने कहा, इससे साफ हो जाता है कि कांग्रेस सत्ता में आने के लिए हिंदू होने का स्वांग रचती है और सत्ता में आने के बाद वह हिंदुओं को आतंकवाद साबित करने का षड्यंत्र रचती है। उन्होंने मणिशंकर अय्यर, शशि थरूर और सलमान खुर्शीद जैसे कांग्रेस के कुछ वरिष्ठ नेताओं के पिछले कुछ बयानों का भी जिक्र किया और कहा कि कांग्रेस के सत्ता में आने के बाद कभी हिंदू तालिबान है तो कभी बोको हराम, मगर सत्ता में आने के लिए RAHUL GANDHI राम है। दरअसल बीते दिनों कांग्रेस नेता सलमान खुर्शीद ने RAHUL GANDHI की तुलना भगवान राम से की थी, जिसके बाद भाजपा प्रवक्ता त्रिवेदी ने खुर्शीद के उस बयान के लिए भी कांग्रेस पर पलटवार किया, जिसमें उन्होंने कहा था कि मल्लिकार्जुन खड़गे को कांग्रेस का अध्यक्ष सिर्फ काम के लिए बनाया गया है, जबकि असली नेता तो गांधी परिवार है। त्रिवेदी ने कहा, इससे साफ हो गया कि खड़गे जी सिर्फ एक मुखौटा हैं। कांग्रेस ने एक चेहरे के ऊपर दूसरा चेहरा लगाया है, वह मास्क लगाकर लोगों को धोखा देने का प्रयास कर रही है। उन्होंने कहा कि यह भी साफ हो गया कि चाहे मनमोहन सिंह को प्रधानमंत्री बनाना हो या मल्लिकार्जुन खड़गे को अध्यक्ष बनाना हो, गांधी परिवार देश की ही नहीं बल्कि कांग्रेस के कार्यकर्ताओं के साथ भी छल करता है। मौजूदा वक्त में इसे जरूरी समझिए या फिर सियासी मजबूरी कि कांग्रेस ने रामलला की प्राण प्रतिष्ठा से खुद को अलग कर लिया था, लेकिन जिस कांग्रेस ने RAM MANDIR का ताला खुलवाने का श्रेय लेने में कोई कसर नहीं छोड़ी, जिस कांग्रेस ने शिला पूजन की इजाजत देने का पूरा क्रेडिट अपने पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी को दिया, जिस कांग्रेस के नेता राजीव गांधी ने अपने लोकसभा चुनाव अभियान की शुरुआत ही राम जन्मभूमि से की, उसी कांग्रेस के साथ आज ऐसा क्या हुआ कि उसने बहुसंख्यकों की भावना को दरकिनार कर रामलला की प्राण प्रतिष्ठा में शामिल न होने का फैसला कर लिया और जिसके लिए अब पार्टी के अंदर से ही विरोध के सुर उठने लगे हैं। देश के पूर्व प्रधानमंत्री और कांग्रेस के कद्दावर नेता राजीव गांधी की छिहत्तरवीं जयंती पर मध्य प्रदेश कांग्रेस की ओर से एक पोस्टर जारी हुआ था। इस पोस्टर में कांग्रेस ने दूरदर्शन पर रामायण का प्रसारण करवाने, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री वीर बहादुर सिंह को मनाकर राम जन्मभूमि का ताला खुलवाने और उन्नीस सौ नवासी में RAM MANDIR के शिलान्यास में गृह मंत्री बुट्टा सिंह को भेजने के लिए राजीव गांधी को श्रेय दिया गया था। इतना ही नहीं, कांग्रेस ने इस पोस्टर में यहां तक दावा किया था कि चेन्नई में अपनी आखिरी प्रेस कॉन्फ्रेंस में राजीव गांधी ने कहा था कि RAM MANDIR AYODHYA में ही बनेगा। अब अगर कांग्रेस के नेताओं की ही बात का यकीन करें तो राजीव गांधी के कहे मुताबिक AYODHYA में RAM MANDIR बन रहा है और 22 जनवरी को उसकी प्राण प्रतिष्ठा भी हो चुकी है। लेकिन अब जो कांग्रेस है वो राजीव गांधी वाली नहीं, राजीव गांधी गुजर चुके हैं। ऐसे में कांग्रेस आला कमान ने RAM MANDIR की प्राण प्रतिष्ठा में शामिल होने से इनकार कर दिया। कांग्रेस के महासचिव जयराम नरेश ने बाकायदा पत्र जारी कर इस बात का ऐलान किया था कि कांग्रेस और उसके नेता RAM MANDIR की प्राण प्रतिष्ठा में शामिल नहीं होंगे। ऐसे में सवाल है कि कांग्रेस क्यों कर रही है ऐसा? क्या सिर्फ इस वजह से कि RAM MANDIR बनाने का श्रेय बीजेपी लेता है? जयराम नरेश ने पत्र में लिखा, हमारे देश में लाखों लोग भगवान राम की पूजा करते हैं, धर्म एक निजी मामला है, लेकिन आरएसएस और बीजेपी ने लंबे समय से AYODHYA में मंदिर को राजनीतिक प्रोजेक्ट बनाया है। बीजेपी और आरएसएस के नेताओं की ओर से अधूरे मंदिर का उद्घाटन स्पष्ट रूप से चुनावी लाभ के लिए किया जा रहा है। अब कांग्रेस की बात में सच्चाई तो है, बीजेपी ने उन्नीस सौ नवासी के पालपुर अधिवेशन से ही RAM MANDIR को अपना चुनावी मुद्दा बना रखा है, लेकिन कांग्रेस ने भी RAM MANDIR का श्रेय लेने में कोई कसर नहीं छोड़ी। हाँ, ये बात अलग है कि उसे कोई फायदा नहीं हुआ, उल्टे हिंदू वोट बैंक उससे छिटक गया, जिसका नतीजा ये हुआ कि उन्नीस सौ चौरासी में 404 सीटें जीतने वाली कांग्रेस उन्नीस के लोकसभा चुनाव में सत्ता से ही बाहर हो गई। फिर उन्नीस सौ इक्यानवे के लोकसभा चुनाव में भी कांग्रेस ने अपने घोषणा पत्र में RAM MANDIR का जिक्र किया और कहा कि बिना बाबरी गिराए ही AYODHYA में RAM MANDIR बनेगा। उन्नीस सौ इक्यानवे में कांग्रेस की जीत हुई, नरसिम्हा राव प्रधानमंत्री भी बने, लेकिन इस जीत में कांग्रेस को RAM MANDIR की कोई खास भूमिका नहीं दिखी। ऐसे में सवाल उठता है कि क्या कांग्रेस को अब वही दिन याद आ रहे हैं जिसकी वजह से उसने खुद को RAM MANDIR से अलग कर लिया। कांग्रेस ने जब सॉफ्ट हिंदू का सहारा लिया, चाहे वो गुजरात का चुनाव हो या फिर उत्तर प्रदेश का चुनाव या फिर अभी हालिया बीता मध्य प्रदेश का चुनाव, कांग्रेस को नुकसान ही उठाना पड़ा है। भले ही RAHUL GANDHI ने जनेऊ लपेटकर मंदिर मंदिर परिक्रमा की या फिर प्रियंका गांधी वाड्रा ने नवरात्र का व्रत रखा या फिर कमलनाथ ने राम कथा का आयोजन करवाया या फिर भूपेश पटेल ने कौशल्या माता मंदिर बनवाया, उसे चुनावी फायदा नहीं हुआ। अब कांग्रेस से कम से कम मुस्लिम वोट ना छिटके, इसकी ही जुगत में कांग्रेस ने खुद को RAM MANDIR से दूर कर लिया है, क्योंकि कांग्रेस को भी पता है कि पूरे देश में मुस्लिम का वोट करीब पंद्रह फीसदी है और इसका सबसे बड़ा हिस्सा हमेशा से कांग्रेस के ही पाले में जाता है। इस बार भी जब दो हज़ार चौबीस के चुनाव हैं तो कांग्रेस इस वोट बैंक को साध कर रखना चाहती है। बाकी कांग्रेस के RAM MANDIR से दूरी बनाने की सबसे बड़ी और असल वजह है दक्षिण भारत में खिसकती बीजेपी की सियासी जमीन, जिस पर कांग्रेस लगातार मजबूत होकर उभरती हुई दिख रही है। कांग्रेस को इस बात की बखूबी जानती है कि वो चाहे जितना भी कोशिश करे, उत्तर भारत में उसे कुछ खास हासिल होने वाला नहीं है। बिहार से लेकर उत्तर प्रदेश तक जो भी हासिल होगा उसके सहयोगियों को होगा। मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और राजस्थान में अभी कांग्रेस भरपूर ताकत झोंकने के बाद भी बड़ा नुकसान उठा चुकी है। गुजरात में कांग्रेस के पास पाने के लिए कुछ नहीं, पंजाब में भी जो मिलेगा वो कांग्रेस और आपके बीच बट ही जाएगा। ऐसे में दक्षिण भारत के दो राज्यों कर्नाटक और फिर तेलंगाना में हुई कांग्रेस की जीत ने उसे वो संजीवनी दी है कि उसने अपना पूरा फोकस दक्षिण भारत पर लगा दिया है, जहां से उसे और ज्यादा हासिल होने की उम्मीद है। दक्षिण भारत की राजनीति उत्तर भारत की राजनीति से बिल्कुल अलग है, जिसमें धर्म व्यक्तिगत आस्था का मसला रहा है। केरल में धर्म राजनीति से बिल्कुल ही अलग है। तमिलनाडु की पूरी राजनीति ही पेरियार की विचारों के इर्द गिर्द है। इसमें हिंदू धर्म विरोध का स्वर मुखर रहा है। ऐसे में कांग्रेस जहां खुद को मजबूत होते देख पा रही है, वहां और मजबूत बने रहने के लिए उसे ऐसा फैसला करना पड़ा है जो साफ तौर पर बहुसंख्यकों की धार्मिक भावना के बिल्कुल उलट दिख रहा है। यही वजह है कि कांग्रेस के तमाम नेता, चाहे वो आचार्य प्रमोद कृष्णम हो या फिर गुजरात की पोरबंदर सीट से कांग्रेस विधायक अर्जुन मोढवाडिया या फिर हिमाचल प्रदेश में कैबिनेट मंत्री विक्रमादित्य सिंह, सबने अपनी ही पार्टी के फैसले का खुले तौर पर विरोध किया है। विक्रमादित्य सिंह ने तो पार्टी लाइन से अलग होकर बाईस जनवरी को AYODHYA जाने का ऐलान तक कर दिया था। अब RAHUL GANDHI और कांग्रेस आगामी लोकसभा चुनाव में हिंदू वोटरों को साधने के लिए क्या कुछ करती है, ये तो आने वाला समय ही बताएगा। फिलहाल के लिए इतना ही। आप देख रहे थे Capital TV uttar pradesh की स्पेशल स्टोरी। नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।